Hello friends, welcome to Priyansh academy. आज हम नोबेल प्राइज, अभी हाल ही में नोबेल प्राइज काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, अनेक फील्ड में अभी दिया जा रहा है नोबेल प्राइज, तो वो काफ़ी चर्चा में। इस लेसन में हम देखेंगे नोबेल प्राइज का ऐतिहासिक संदर्भ, कब से दिया जा रहा है, क्यों दिया जा रहा है, नोबेल प्राइज के फील्ड कौन-कौन से हैं, नोबेल प्राइज कौन-कौन से भारतीयों को अब तक मिल चुका है और 2017 के नोबेल पुरस्कार विजेता कौन-कौन हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि करंट का टॉपिक है। अच्छा, ये टॉपिक जो है किन किन के लिए इम्पोर्टेंट है? यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के लिए तो देखो है ही, इसके अलावा एसएससी और जितने भी कॉम्पिटिशन एग्जाम है उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो नोबेल प्राइज़ है वो टॉपिक है करंट का, और करंट तो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। इस टॉपिक के लास्ट में मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा, तो आप उस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर से करें, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नोबेल पुरस्कार के ऐतिहासिक संदर्भ की। तो अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल हैं, इनके नाम पे 1901 से दिया जा रहा है नोबेल पुरस्कार। जो अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल हैं वो स्वीडन के वैज्ञानिक थे और 1866 में इन्होंने डायनामाइट की खोज करी थी। अठारह सौ छियानवे में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनकी मृत्यु के बाद में जब इनकी वसीयत पढ़ी जाती है तो उसमें इन्होंने लिखा हुआ था कि मेरी मृत्यु के बाद में मेरी जितनी भी संपत्ति है उसकी अर्निंग से आप दुनिया के महान लोगों को, ज्ञानी लोगों को आप नोबेल पुरस्कार देंगे। तो फिर उसके बाद में नोबेल ट्रस्ट जो है वो अब नोबेल पुरस्कार देता है। अब देखते हैं कि किन किन क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। विज्ञान, साहित्य, चिकित्सा, शांति और अर्थशास्त्र, इन पांच क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। जो अर्थशास्त्र है, इकोनॉमिक, पहले नहीं दिया जाता था, इसको शुरू किया गया था स्वीडिश बैंक के द्वारा 1967 से। तो जो अर्थशास्त्र का पुरस्कार है वो स्वीडिश बैंक द्वारा दिया जाता है 1967 से। अब है कि नोबेल प्राइज दिए कब जाते हैं, तो इनका अनाउंसमेंट होता है अक्टूबर मंथ में, जैसा कि अभी हो रहा है। और दिए कब जाएंगे? दिए जाएंगे 10 दिसंबर को। अब भाई 10 दिसंबर को ही क्यों? तो 10 दिसंबर को है अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि, तो ये नोबेल पुरस्कार उसी दिन दिए जाएंगे। अभी अनाउंसमेंट हो रहा है, ठीक है। बात करते हैं कि कितने भारतीयों को अब तक नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। तो सबसे पहले 1903 में मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को, चंद्रशेखर को 1930 में, चंद्रशेखर वेंकटरमन। उसके बाद ये मदर टेरेसा को, मदर टेरेसा को शांति के लिए मिला था, न कि समाज सेवा के लिए, तो ये ध्यान रखें। अमर्त्य सेन, इनको मिला था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और अभी जो लास्ट मिला था 2014 में कैलाश सत्यार्थी को। भारतीय मूल के भी कुछ लोग हैं जिनको भी नोबेल पुरस्कार मिला है, तो हरगोविंद खुराना, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर और वेंकटरमन रामकृष्णन, इन तीन और भारतीय मूल के लोगों को भी नोबेल पुरस्कार अब तक मिल चुका है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट थिंग कि 2017 में नोबेल पुरस्कार किन किन को मिला है। तो सबसे पहले है फिजिक्स, भौतिकी। इसमें मिला है तीन लोगों को मिला है, रेनर वेस, बेरी बेरिस और कीप एस थॉर्न। इनको किस बात के मिला? लिगो डिटेक्टर और गुरुत्वाकर्षण तरंगों के अध्ययन के लिए, ठीक है। इसके बाद में आता है केमिस्ट्री, रसायन शास्त्र। इसमें भी तीन लोगों को मिला है, जैक्स डेब्यूचित, ये स्विट्जरलैंड के हैं, जोएच फ्रैंक और रिचर्ड। इनको किसके लिए मिला? क्रायो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी विकसित करने के लिए, ठीक है। फिर आता है चिकित्सा। तो चिकित्सा के क्षेत्र में भी तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार मिला है, Jeffrey C Hall, Michael Rosbash और माइकल डब्ल्यू यंग। इन तीनों को मिला है चिकित्सा के क्षेत्र में। साहित्य के क्षेत्र में मिला है काजुआ इशिगुरो, जो जापान के हैं, और इनकी रचना थी the remains of the day. और शांति के लिए मिला है I C A N, I C A N को शांति के लिए मिला है। अर्थशास्त्र के लिए अभी नोबेल पुरस्कार की घोषणा नहीं हुई है। तो अब है आज का प्रश्न, आपको सही कथन चुनना है। पहला कथन है, शिक्षा के क्षेत्र में एकमात्र नोबेल मलाला को मिला है, मलाला यूसुफजई। दूसरा कथन है, एक ही व्यक्ति को दो बार नोबेल नहीं मिल सकता। तीसरा कथन है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाने वाला पुरस्कार है। आपके सामने आपके ऑप्शंस हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से इसका आंसर मेरे को बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे हर एक वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। थैंक्स.